हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iPhone यूज़र हो या फिर एंड्रॉयड यूज़र हो, मौत तो सभी को आनी है, एक ना एक दिन सभी को मरना है। और मरने के बाद इस iPhone में या एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर अपना सारा डेटा, अपने फ़ोटोज़, वीडियोज़, मेमोरीज, मैसेजेस और सारी चीज़ें जो है वो छोड़ के हमको मर जाना है। लेकिन आपने कभी सोचा है कि मरने के बाद आपके iPhone का डेटा जो है उसका क्या होगा? क्या वो किसी के हाथ लग जाएगा, किसी गलत इंसान के हाथ, या फिर वो वहीं पड़े पड़े जो है सड़ जाएगा और आपके फ़ोन के साथ जो है डिस्ट्रॉय हो जाएगा, या फिर आपके घर का कोई मेंबर जो है उसको अनलॉक करने के चक्कर में अपने फ़ोन को कम्प्लीटली इरेज करके बैठेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी डेथ के बाद आपके iPhone का डेटा जो है सही हाथों में चले जाए, आपकी मदर, आपके फादर, आपकी वाइफ, आपका कोई सिबलिंग हो, भाई या बहन, उनके पास चला जाए और वो लोग आपके फ़ोन से लिए गए फ़ोटोज़, वीडियोज़, आपके नोट्स वगैरह जो है वो देख सके और आपको जो है याद कर सके उस ज़रिए से, तो आपको आज का ये वीडियो जो है बहुत सही लगेगा, क्योंकि एप्पल ने iOS 15 में एक नया फीचर लेके आया है जिसका नाम है Legacy Contact. तो अब आप अपने घर के किसी मेंबर को, अपने लव्ड वन को एज ए Legacy Contact अपने iPhone में ऐड कर सकते हो और उसका जो डेटा होगा डेथ के बाद उस फैमिली मेंबर को मिल जाएगा। क्या इसके अंदर कोई सिक्योरिटी लूप होल है? क्या कोई गलत इंसान इसका इस्तेमाल कर सकता है? आइए इस वीडियो में बताता हूँ किस तरीके से Legacy Contact को सेटअप करना है, किस तरीके से Legacy Contact अगर आपने सेटअप किया है तो उसको रिमूव करना है, किन हालात में और किस डॉक्यूमेंट को पेश करके आपके फैमिली मेंबर जो है आपका डेटा आपके iPhone का या फिर आपके iCloud अकाउंट का एक्सेस कर सकते हैं। सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। अब ये है गाइस Legacy Contact iOS 15 का नया फीचर Legacy Contact जो है इसके अंदर जब आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो ये स्प्लैश स्क्रीन आपको नजर आएगा। तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो एज अ Legacy Contact किसी को, ताकि आपकी जो iPhone का डेटा है वो उनके हाथ में सेफली सिक्योरली चला जाए, कि गलत हाथों में ना पड़े और उसको कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय भी अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे आप किसी को ऐड कर सकते हैं इसके अंदर जिसको आप कर सकते हैं ट्रस्ट, बहुत ज़्यादा ट्रस्ट, जैसे आपके फादर, मदर, वाइफ, हस्बैंड जो कोई भी होगा उनको यहाँ पे जो है आप ऐड कर सकते हैं ताकि आपके डेटा को एक्सेस कर सके डेथ के बाद। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपनी एक्सेस की जो है इस Legacy Contact की वो शेयर कर सकते हो। यहाँ पे लिखा है your legacy contact will need to provide an access key and a copy of your death certificate to access the data from your account. मतलब ऐसे ही किसी को कुछ नहीं मिल जाएगा कि बता के भाई ये सब जो है या नबील जो है ये मर चुका है और मैं ही इसका Legacy Contact हूँ, इसका सारा डेटा मुझे दे दो, ऐसा नहीं होगा। उसको जो है जिस किसी बंदे का Legacy Contact वो है और उसके पास उसकी की भी है, उसका डेथ सर्टिफिकेट भी गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया हुआ वो भी जो है सबूत के तौर पे पेश करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप क्या क्या चीज़ें पास ऑन कर सकते हैं अपने Legacy Contact को अपनी डेथ के बाद। तो यहाँ पे आप अपने photos, videos, notes, documents, personal information और कुछ चीज़ें हैं जो अपने लव्ड वन को आप कर सकते हैं पास ऑन, ताकि आपके फ़ोन में जो मेमोरीज है वो उसको देखकर आपको याद भी कर सके और आपकी मेमोरीज उनके पास स्टोर भी रहे। तो Legacy Contact को सेटअप कैसे करना है दोस्तों, बहुत ईजी है। सबसे पहले आपके iPhone में iOS 15 होना चाहिए। अभी iOS 15 का बेटा वर्जन चल रहा है, बेटा वर्जन नहीं है तो स्टेबल वर्जन आएगा तब भी आप ये चीज़ कर सकते हो। आपको चले जाना है इसके लिए सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाना है अपने एप्पल आईडी में और अपने एप्पल आईडी में आपको जाना है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में आपको यहाँ पे नीचे नज़र आएगा Legacy Contact, तो इस पर टैप कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने Legacy Contact को जो है यहाँ पे ऐड Legacy Contact पे क्लिक करके ऐड करना है। यहाँ पे क्लिक करने पे ये जो स्प्लैश स्क्रीन आ जाएगा ताकि आप उसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सके। जो मैंने अभी आपको समझाया वही यहाँ पे लिखा है, तो इसको चाहे तो दोबारा पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे ऐड Legacy Contact पे क्लिक कर लीजिए। अपने फेस आईडी की मदद से इसको आपको ऑथेंटिकेट करना है, कोई भी आके जो है इसको ऐड नहीं कर सकता यहाँ पे। और यहाँ पे जो आपके फैमिली मेंबर्स है, जो एज अ फैमिली आपने ऐड करके रखा है अपने iPhone में, वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, तो उनको आप ऐड कर सकते हैं या फिर आप चूज़ कर सकते हैं किसी और को अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में से। तो चलिए चूज़ करते हैं किसी और को। तो यहाँ पे आपकी पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे मैं अपने फादर को जो है अपना Legacy Contact बनाना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं डैड सर्च कर लेता हूँ और यहाँ पे जो है उनको मैं ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे लिखा है आपके Legacy Contact में आपके जो डैड है या आपका जो भी कॉन्टैक्ट जिसको आपने ऐड किया है उनका नाम यहाँ पे आ जाता है। Will be able to access the data stored in your account after your death. आपकी डेथ के बाद जो है आपके अकाउंट में स्टोर्ड डेटा जो है आईक्लाउड अकाउंट में और आपके iPhone में, वो चीज़ें वो एक्सेस कर सकते हैं। इसमें क्या क्या हो सकता है, आपके photos, messages, notes, files application के अंदर का data, contacts, calendar events, apps जो आपने परचेस किए वो, डिवाइस बैकअप और भी कुछ चीज़ें हैं। लेकिन जो आपका कॉन्टैक्ट है वो आपके आईक्लाउड की चेन को और कोई भी लाइसेंस्ड मीडिया अगर आपके पास है तो उसको वो एक्सेस नहीं कर सकता, क्योंकि उसमें आपके सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन और आपके पासवर्ड भी होते हैं। अब यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ये अगला पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको दो मेथड दिए जाएंगे अपनी एक्सेस की को उस Legacy Contact के साथ शेयर करने के लिए। आप मल्टीपल Legacy कॉन्टैक्ट्स रख सकते हो, लेकिन हर एक्सेस की का जो ओनर है वो एक आपका Legacy Contact होगा। अब दो ऑप्शन है यहाँ पे, एक तो मैसेज सेंड कर सकते हो उनको, दूसरा एक प्रिंट आउट लेके या पीडीएफ डॉक्यूमेंट जो है उनको सेंड कर सकते हो। तो प्रिंट कॉपी पे हम क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे हमारा Legacy Contact आ जाता है। इसको इस तरीके से जूम इन करके हम चेकआउट करेंगे। अब मैंने यहाँ इसको ओपन कर लिया है और यहाँ पे जो है इनको सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है कि अकाउंट ओनर कौन है, उनका जो है एप्पल आईडी क्या है, आपको किस तौर पे उन्होंने किस नाम से ऐड किया था, जैसे यहाँ पे डैड नज़र आ रहा है तो वो है। और यहाँ पे इनको सारी इन्फॉर्मेशन दी गई कि ये जो है कि आपको पेश करके, डेथ सर्टिफिकेट पेश करके एप्पल से सारी इन्फॉर्मेशन जो है अपने इस कॉन्टैक्ट की, अपने लव्ड वन की निकाल सकते हैं उनकी डेथ के बाद। गाइस अगर आपने किसी को Legacy Contact के तौर पे ऐड किया है तो आप उसको रिमूव भी कर सकते हैं। रिमूवल का प्रोसेस भी जो है सेम है। यहाँ पे अपने एप्पल आईडी पे टैप कर लीजिए, उसके बाद आपको जाना है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर और यहाँ पे अगेन आपको क्लिक करना है Legacy Contact में और Legacy Contact में आपका जो कॉन्टैक्ट होगा जिसको आपने ऐड किया था उसको रिमूव भी कर सकते हैं और दूसरे कॉन्टैक्ट्स को ऐड भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरा जो डैड का अकाउंट है वो मैंने यहाँ पे ऐड किया था, इसको अब मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई भी मेरा Legacy Contact बने। तो है ना दोस्तों, ज़बरदस्त फीचर iOS 15 का। iOS 15 पे चलने वाले सारे डिवाइसेस को Legacy Contact का फीचर जो है वो देखने मिलेगा, चाहे iPhone 6s यूज़र हो या फिर iPhone 12 Pro Max या आने वाले जो भी iPhone आने वाले हैं उनके यूज़र भी अगर आप हो तो ये चीज़ का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी चीज़ है ताकि आपका डेटा जो है वो गलत हाथों में ना जाए, सही हाथों में जाए। लेकिन अगर आप नहीं चाहते मेरी तरह कि किसी को भी आपका डेटा मिले तो बस आप किसी को ऐड मत कीजिए और आपका Phone में जो डेटा है और आपके iCloud अकाउंट में है वो आपकी डेथ के साथ जो है डिस्ट्रॉय हो जाएगा, वहीं का वहीं जो है रह जाएगा, कोई उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा। Legacy Contact ये काफ़ी सेफ और सिक्योर चीज़ है क्योंकि आपका एक्सेस की जिनको आप देते हैं, आप खुद से देते हैं, वो जब तक उसको सबूत के तौर पे पेश नहीं करते आपकी डेथ सर्टिफिकेट के साथ, जो कि ऐसी कोई डेथ सर्टिफिकेट फेक वाली नहीं चलेगी, सारी चीज़ें जो है वेरीफाई होगी और उसके बाद ही जो है सामने वाला बंदा जिसको आपने ऐड किया है वो आपका डेटा निकाल पाएगा। तो जीते जी आपके तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है उनके लिए करना। तो यही था दोस्तों Legacy Contact का वीडियो। आपको ये नया फीचर iOS 15 का कैसा लगा और क्या आप ये चीज़ करना चाहेंगे, क्या आप किसी को अपने Legacy Contact में ऐड करना चाहेंगे या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.